आप देख रहें इंधिया न्यूस सबसे पहले देश आपके साथ मैं रशना बंसर जम्मु कश्मीर से लेकर उत्तरा घंटक क्राकरतिक तांडव देखने को मिल रहा है जम्मु कश्मीर के रामबन में जमीन धस रही है और जमीन के धसने से 60 से जादा ऐसे घर है जिने काफी जादा नुकसान पहुंचा है तो वहीं राजस्तान का बीकनेर है जहां पर करीब करीब डेड़ बीकर जमीन 50 फीट नीचे धसने से इलाके में दह्शत का महौल है गटना की बाद बीकनेर जिला प्रशासन और भूगर्भ विशेशग्यर अभी जांच में लगे हुए हैं और पता लगाने की कोशिश के आखिर ऐसा क्यूं हुआ गटना को लेकर कुछ कारणों का पता लगाने की कोशिश है खुलास अब कुछ नहीं हुआ है उदर उत्तरा खड में आँग का तांडव लगातार जारी है आँग को बुझाने के लिए सरकार अपनी तरफ से कर रही है हाई लेवल मीटिंग्स चल रही है बावजुद इसके आख पर किसी तरीके से काबू नहीं पाया जा सका है तो एक साथ तीन अलग-अलग हिस्तों से इस तरीकी के घटना जिससे आम लोग देहशत में हैं लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि इन घटनाओं के ही है और जमीन के अचानक से धसने से कई घर ऐसे हैं जिनने नुकसान पहुचा है कई घर तो ऐसे हैं जो जमीन में पूरी की पूरी तरह से समा चुके हैं और इन घर के जमीन में समाने के बाद अब लोगों के पास विकल्प घर का कुछ बचा नहीं है जमीन के अंदर अग पर से जो जांग का खत्रा है वो अल्रेडी बना हुआ है। इस जांग के खत्रे की वज़े से भी लोगों को समझ नहीं आ रहा कि करें तो क्या करें। पहाड खिसक रहे हैं तो यह परिशानी और जादा बड़ी होती हुई नज़र आ रही है रामबन की तस्वीरे आपने देखी रामबन की तरह ही एक परिशानी बीका नेर में भी आकर खड़ी हो गई यह बीका नेर जहांपर जमीन धसने का रहस से अभी भी बरकरार है देड बीका के करीब जमीन है जो धसने से कोहराम के सिटी मची हुई है ग्राउंड जीरो पर इंडिया न्यूस की टीम पहुची और इस वजह को तलाशने की कोशिश की कि आकर कैसे जमीन पर यह इतना बड़ा गड़ा हो गया जमीन का जाइसा दिया आसपास लोगों से बात की अचानक से रातो रात यह घटा गड़ा कर कैसे हो गया अब इसी रास को जानने के लिए वहां लोगों का बेला लगा हुआ है लोग पहुच रहे हैं आप देखिए यह कितना बड़ा गड़ा है जो अचानक से जमीन में हो गया है और जमीन के इस गड़े का रहसे अभी भी रहसे ही बना हुआ है सोशल मीडिया पर लगातार बीकनेर की यह घटना सुर्कियां बटोर रही है लोग इसकी बारे में बात कर रहे हैं और देश के अलग-अलग हिस्तों में इन तस्पीरों की चर्चा है जमीन धसने की वज़े आखिर क्या है यह पता लगाने की कोशिश हो रही है बीकनेर से मनोच पुरी इस खबर को लेकर ज्यादा अबडेट हमारे दर्शों को तक पहुँचाएंगे यूँ तो देश के अलग-अलग हिस्तों में कुछ घटना आए है जो लगातार रहे से बना रही है और रहसे बरकदार रख रही है बीका नेर का रहसे कुछ खुला क्या मनोच आप पहुँचे वहाँ पर इंडिया न्यूस की टीम लगातार वहाँ पर जांच कर रही है अपनी तरीके से इंडिस्टिकेशन जारी है जमीन में अचानक से इतना बड़ा गड़ा आखिर हो कैसे गया जी बिल्कुल ये जांच का विश्य है और लगातार बूगरब विश्य सग्य है जो इसकी जांच पढ़ताल कर रहे है आलाएं कि अब आज इस गड़े को वे तेरों दिन है और अभी तक किसी जांच पर जो एक टीम आई हुई है जो लगातार जांच कर रही है कि यह गड़ा आखिर कैसे हो गया जी जिस वजह से गड़ा वह इनके वक्त हुआ या फिर क्या इतना ही चोड़ा इतना ही गहरा था या फिर धीरे धीरे बढ़ रहा है आखिर के साथ ही दस गही है जैसा कि हमारे दर्सकों को आमने वीडियो के माद्यम से दिखाया था और वो पिक अप चालक जयाद के समय पिक अप चालक है जिसने ग्रामेनों की मदद से दूसरी गाड़ी में बुला के और उसको टो करके वहाँ से पिक अप को निकल लो आया कि किसी पार्टी के